फ्रेंड्स, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, वंदन करता हूं। यह एक online agriculture classes ऐसा प्लेटफार्म है जहां पर आपको upcatet की प्रत्येक संपूर्ण जानकारियां प्राप्त होंगी। यदि आपके मन में कोई भी टिप्पणी है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन के माध्यम से उसका हल प्राप्त कर सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर, आप उस पर कॉल या एसएमएस के द्वारा आप अपना हल पा सकते हैं। तो चलिए, चैनल पर नए हैं तो मैं तो यही कहूँगा कि सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि समस्त और लेटेस्ट अपडेट upcatet, ICAR, BHU से जितने भी आते रहेंगे हम आपको सर्वप्रथम प्रोवाइड कराते रहेंगे। और साथ में अपने मित्रों को ज़रूर शेयर कीजिए, इससे उनको भी upcatet के बारे में जानकारी हो कि upcatet होता क्या है और इसमें कैसे क्वालिफाई होती है और क्या अन्य राज्यों के भी अभ्यर्थी इसमें form भर सकते हैं, यदि भर सकते हैं तो कैसे भर सकते हैं। तो इस सारे संदेह को हम आपके दूर करेंगे। और आपका डोमिसाइल कितने ईयर या मंथ पुराना होना चाहिए, इसका भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए, वीडियो को शुरू करने से पहले थोड़ा सा एक मिनट का मैं आपका समय लेना चाहूँगा। यूजी और पीजी दोनों का आपका मिशन upcatet 2022 यहाँ पर आपका दिया हुआ है। केवल कृषि वर्ग के छात्रों के लिए ICAR, BHU, upcatet के लिए स्पेशल पैकेज लॉन्च किया गया हमारे चैनल के माध्यम से। तो यूजी का आपका जो 10 previous year paper मिलेगा और 5 combo practice set only 50 rupees price है इसका। और पीजी का फुल नोट्स जितने आपके बीएससी ग्रेजुएशन के दौरान पढ़ाए हैं उनको पूरा फुल लेंथ आपका पीडीएफ मिलेगा और साथ में previous year paper भी मिलेगा, जिसका प्राइस है ओनली 100 रुपीज़। Thank you इतना समय देने के लिए। तो देखिए, यहाँ पर आपका पीडीएफ ये डाउनलोड किया गया है, जो upcatet की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहीं से ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। Online agriculture classes के टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या दिया है, उत्तर प्रदेश के मूल निवासी की परिभाषा निम्नवत है। मतलब जो upcatet के स्टूडेंट हैं उनके लिए कौन-कौन से शर्त हैं।
तो इसमें देखिए, पहले तो मैं आपको नोटिफाई कर दूं कि जो आपका इनकम, आय प्रमाण पत्र, आय, जाति और निवास, ये तीनों प्रमाण पत्र जो हैं आपके, ये upcatet के एग्ज़ाम के मतलब पहले होना चाहिए। तो कितने दिन पहले होना चाहिए? तो सिक्स माह, छः माह के अंदर होना चाहिए, मतलब एक जनवरी के बाद आपका होना चाहिए। तो ये यदि आपके पास इससे पुराना हो तो आप इसको नया बनवा लीजिएगा, अभी आपके पास समय है। अन्यथा की दशा में आपको आगे जब काउंसलिंग कराएंगे तो आपको समस्या होगी, आपको काउंसलिंग से वंचित कर दिया जाएगा, भले ही आपकी अच्छे रैंक आई हो। तो यह महत्वपूर्ण नोटिस था, तो हमें लगा कि आपको बताना चाहिए, तो आपको बता दिया। तो इसके लिए लाइक तो बनता है। तो चलिए आगे देखते हैं। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अर्हता परीक्षा उत्तर प्रदेश की उत्तीर्ण की हो एवं वे उत्तर प्रदेश में पिछले पाँच वर्ष से निवास कर रहे हों। यदि आपका कोई भी साथी है या आप हैं अन्य राज्य के हैं, जैसे उत्तर प्रदेश को छोड़ करके आप अन्य किसी भी राज्य में राज्य से बिलोंग करते हैं या आप वहाँ के मूल निवासी हैं, तो आपने upcatet में कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई किया हो या फिर आपके पिताजी हों या कोई एक्स वाई जेड हो, तो आप यदि यूपी में पाँच साल से, यहाँ पर साफ साफ दिया है, पाँच साल से यदि निवास कर रहे हैं, रह रहे हैं, रेंट पे नहीं, आपको वहाँ पर आपका खुद की ज़मीन होना चाहिए, खुद का ज़मीन या फिर आपका खुद का मकान होना चाहिए। अथवा भारत का नागरिक उसके पिता का निवास स्थान या मूल स्थान उत्तर प्रदेश है और जो स्वयं भी उत्तर प्रदेश का निवासी है, मतलब आपका जो डोमिसाइल है यूपी का डोमिसाइल होना चाहिए। ये पाँच वर्षों वाला आपको समझ में आ गया होगा, या फिर आप ये मूल निवासी जो हैं उनकी तो बात अलग है। अब नीचे आइए, तो नीचे क्या दिया है अथवा करके, भारत का नागरिक जिसके पिता का निवास स्थान अथवा मूल स्थान उत्तर प्रदेश में नहीं था, किंतु जिसने अथवा उनके पिता उत्तर प्रदेश में निवास का अधिग्रहण कर लिया है, मतलब जो अन्य राज्य में थे और यहाँ पर ज़मीन लेकर अपना घर मकान बसा लिए, मतलब रहने का काम यही हो गया। परंतु इस प्रकार अधिग्रहण के पश्चात आवेदन पत्र के देने की तिथि तक उत्तर प्रदेश में अभ्यर्थी का निवास की अवधि पाँच वर्ष से कम नहीं होना चाहिए। यदि आप बाहर से आए, ये मतलब उत्तर प्रदेश में रह गए और पाँच वर्ष से यदि आप कम रहे हैं तो आप नहीं एलिजिबल हैं, मतलब इस यूपी कैटेट के योग्य नहीं हैं। समझ गए आप लोग, पाँच वर्ष से कम नहीं होना चाहिए। अब नेक्स्ट देखिए, उत्तर प्रदेश में सेवारत भारत सरकार के कर्मचारी अथवा जीवन बीमा निगम, राष्ट्रीयकृत बैंकों, भारतीय हैवी इलेक्ट्रिकल्स, इंडियन ड्रग्स एवं फार्मास्यूटिकल लिमिटेड जैसे सार्वजनिक उपक्रमों के कर्मचारियों के पोष्य के लिए यह शर्त है कि ऐसा अभ्यर्थी उपयुक्त मूल्य के स्टैम्प पेपर पर उक्त आशय का शपथ पत्र प्रस्तुत करेगा। मतलब इनको नोटरी बनवा कर देना पड़ेगा कि हाँ मैं, मतलब ये जो दिया है यहाँ पर पूरा आप इसको पढ़ लीजिएगा, पूरा डिक्लेयर समझ में आ गया है। फिर नेक्स्ट देखिए, अथवा विदेश में प्रवास करने वाला भारतीय मूल का वह व्यक्ति जिसके पूर्वज उत्तर प्रदेश के मूल निवासी थे। ये आप अपना देख लीजिएगा, ये पूरे सारे इनके नियम और शर्त रहे, इसको आई होप आपके समझ में आ गया होगा। यदि अभी भी नहीं समझ में आया तो हमें नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप वहां से संपर्क कर सकते हैं। चलिए आज का सेशन यहीं पर करते हैं समाप्त। Thank you.